तो अभी सम में क्या दिया हुआ है, ये हमारा बोल सकते हो कि ये पॉइंट में सारे पॉइंट कवर हो जाएंगे, फंडामेंटली आपको लॉजिक क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले क्या दिया हुआ है, क्योंकि हम दोनों मेथड से हम कर रहे हैं ये सम, तो डिटेल कुछ इस तरह है। The detail of expenditure on clothing for the worker class of a region are as follow. Find out the index number for clothing by total expenditure method एक पॉइंट, और दूसरा family budget method से आपको कैलकुलेशन करना है। तो सबसे पहले आप बोलोगे सर दिया क्या है, तो आइटम में दिया हुआ है sari, dhoti, shirting and other, unit में पीस पीस मीटर मीटर दिया हुआ है। सबसे पहले अभी स्टार्ट करते हैं क्या पी ज़ीरो क्या क्यू ज़ीरो। तो आप बोलोगे सर यहाँ पे जो दिया हुआ है टू थाउजेंड टेन है, टू थाउजेंड टेन है तो वो हमारा क्यू ज़ीरो होगा, प्राइस हमारा पी ज़ीरो होगा, और ये जो प्राइस है फोर्टीन की। और आप बोलोगे सर ये टू थाउजेंड फोर्टीन है तो फोर्टीन है तो पी वन आ जाएगा। इसके साथ हमारे सारे नोटेशन क्लियर हो गए। अभी हमें total expenditure से करना है, तो आप बोलोगे सर total expenditure की जो फॉर्मूला यूज होगी वो लास्पेयर की होगी। कौन सी वाली? लास्पेयर वाली। तो कुछ इस तरह, index number is equal to sigma P one Q zero upon sigma P zero Q zero into hundred. तो इसके साथ हम वैल्यू पुट करते हैं, मल्टीप्लाई करना शुरू करते हैं। तो आप बोलोगे सर क्या इन्फॉर्मेशन है, हमें कौन सा चाहिए, तो पी वन हमारा ये रहा, आपको क्लियर होगा, और क्यू ज़ीरो हमारा ये रहा। तो अभी मल्टीप्लाई करना शुरू करते हैं। तो आप बोलोगे सर लिखो अभी फाइव इंटू फोर हंड्रेड तो होगा two thousand, same way eight into hundred तो eight hundred, thirty eight into twenty तो seven sixty, fifteen into twenty three point eight तो आप बोलोगे थ्री फिफ्टी सेवन टोटल होगा, थ्री नाइन वन सेवन टोटल होगा सिग्मा पी वन क्यू ज़ीरो। उसके बाद पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो, तो अभी करते हैं क्यू ज़ीरो पे हाईलाइट और पी ज़ीरो पे हाईलाइट। पी ज़ीरो हमारा इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है, तो आप बोलोगे सर लिखना शुरू करो, पी ज़ीरो हमारा कितना होगा, three hundred into three hundred into five तो फिफ्टीन हंड्रेड। उसके बाद आप बोलोगे सेवेंटी इंटू एट तो five sixty, thirty two point four into twenty तो sixty four six four eight, twenty nine, twenty point nine into fifteen तो होगा थ्री वन थ्री पॉइंट फाइव। इसके साथ इसका भी टोटल आ जाएगा सिग्मा पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो का, तो टोटल कुछ इस तरह होगा three zero two one point five और यहाँ लिखा जाएगा सिग्मा पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो। उसके साथ टोटल करते ही हम वैल्यू पुट करते हैं तो थ्री नाइन वन सेवन, तो three nine one seven into hundred बोलोगे आप, और पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो की जगह आप लिखोगे three zero two one point five. तो ये सॉल्व करोगे तो आंसर आपका आ जाएगा one twenty nine point sixty four. और इसके साथ आप बोलोगे सर ये आपकी total expenditure मेथड वाले कंप्लीट हो गया। सेम वे अभी आप स्टार्ट करोगे पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो, तो बच्चा बोलेगा सर ये इनडायरेक्टली यहाँ से यहाँ ही लिखना है क्योंकि पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो अब भी आपने ढूंढा है। तो परफेक्ट बोल रहा है बच्चा, यही हमें लिखना है, तो हम डायरेक्ट ही कॉपी कर रहे हैं क्योंकि एक ही मेथड में दो सम होते हैं तो कई बार रिपीटेशन की ज़रूरत नहीं है। और हमने पूरा कॉपी कर लिया है। टोटल भी अभी टोटल में सिंबल चेंज हो जाएंगे, सिंबल लिखना पड़ेगा सिग्मा डब्ल्यू और यहाँ पे लिखेंगे three zero two one point five. जैसे ये कंप्लीट होगा आप बोलोगे सर अभी पी वन क्यू ज़ीरो लिखना है, क्या लिखना है P one upon P zero. तो आप बोलोगे सर हाईलाइट करो तो उससे आपको क्लैरिटी ज़्यादा आएगी। ये रहा हमारा पी वन और ये हमारा रहा पी ज़ीरो। और इसके साथ आप बोलोगे सर इतना हमें करना है, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। तो आप तो आप बोलोगे तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले P one upon P zero into hundred. तो आप बोलोगे three hundred four hundred divide by three hundred into hundred. आप बोलोगे सर कितना आएगा, तो आप बोलोगे one thirty three point three three. दो hundred divide by seventy into hundred solve करोगे तो वन फोर्टी टू पॉइंट नाइन। इसके बाद जो आएगा आप बोलोगे सर thirty eight divide by thirty two point four into hundred. तो आप बोलोगे सर कितना आएगा वन वन सेवन पॉइंट थ्री। और आखिर में हम लिखते हैं, आप बोलोगे सर यहाँ पी वन है twenty eight twenty three point eight divide by twenty point nine into hundred, solve करेंगे तो आएगा वन वन थ्री पॉइंट नाइन। इससे साथ आप आपका आई भी आ गया, डब्ल्यू भी आ गया, ये आई और ये डब्ल्यू। अभी इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है ये आंसर को, तो हमें क्या मिलेगा आई डब्ल्यू। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले आई और डब्ल्यू को मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले का आंसर, यहाँ हमें सबने एक ही डिजिट ली है तो सभी जगह एक ही डिजिट से मल्टीप्लाई करके आंसर लाएंगे। इससे क्या होगा, कैलकुलेशन में थोड़ा डिफरेंस ना आए। आपने दो ली है तो सभी जगह दो से ही कैलकुलेशन करना, एक्यूरेट आंसर आपका आएगा। हम एक से कर रहे हैं तो आप बोलोगे सर लिखो one nine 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 five zero, same way one forty two point nine into five sixty, solve करोगे eight double zero twenty four, eighty thousand twenty four. Same way one one seven point three into six forty eight, solve करोगे तो one sixty तो आएगा seven six zero one zero point four और आखिर में one three one three point five into one one nine multiply करेंगे तो हो जाएगा thirty five seven zero seven point sixty five. Total करोगे सिग्मा आई डब्ल्यू तो I W आपका टोटल आ जाएगा three nine one six nine two point zero five. आप बोलोगे सर अभी फॉर्मूला अप्लाई करते हैं तो इंडेक्स की इसमें हेडिंग मानना, हेडिंग आपको लिखना पड़ेगा family budget method, I is equal to sigma I W upon W. तो आई की जगह तो आप वैल्यू पुट करोगे I W की जगह, यहाँ से आपने I W लिया और यहाँ से आपने डब्ल्यू की वैल्यू ली। कैलकुलेशन करोगे तो डिवाइड करोगे तो आंसर आएगा 129.64, जो दोनों का आंसर टैली हो जाएगा सेम वे। दोनों का आंसर सेम आ गया। तो आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे दोनों मेथड से आंसर तो सेम ही आता है, लेकिन जो सम में पूछा गया है कि कौन सी मेथड से करना है वही आपको ध्यान रखना है। उसके साथ हमारी ये मेथड कंप्लीट हो जाएगी। एनी डाउट आपके होते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं।